Hello foodies, welcome back. अच्छा बताइए, फ़िश कौन कौन खाता है? मैं तो नहीं खाती, लेकिन मैं अपनी तरह की फ़िश मतलब वेजिटेरियन फ़िश बनाकर ज़रूर खाती हूँ। चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने तीन kacche kele ले लिए हैं, उन्हें दो भाग में काट दिया है और कुकर में डाल दिया है। इसके साथ ही ले लिए हैं दो छोटे आलू और इन सबको हमें दो सीटी तक पका लेना है। जब तक ये पकते हैं तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। एक मुट्ठी के करीब मैंने ले लिया सोयाबीन। इन्हें पहले पानी में सोक कर देते हैं, थोड़ी देर बाद इन्हें गर्म पानी में डालकर बॉईल कर लेंगे। इन्हें अच्छी तरह से हमें बॉईल कर लेना है जिससे ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाए। फिर जब ये सॉफ्ट हो जाएंगे, हल्का सा ठंडा करके हमें इनका एक paste बना लेना है। देखिए इस तरह का paste बन जाएगा। अब इसे एक मिक्सिंग बोल में निकाल लेंगे। इसके साथ में हम अपने जो हमने केले और आलू ये उबाल कर रखे थे, इनको भी मिला देंगे। मैं अभी दो केले बस मिला रही हूँ और इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। और ये कुछ मसाले हैं, इसे मैं बारी बारी से डालती जाऊँगी। एक चम्मच haldi, एक चम्मच lal mirch, आप कश्मीरी lal mirch भी ले सकते हैं अच्छे कलर के लिए, एक चम्मच dhaniya powder और साथ में जाएगा नमक और जाएगा एक बड़ा चम्मच सरसों का तेल। नमक मैं अच्छी क्वांटिटी में डाल रही हूँ, तभी ये टेस्ट अच्छा आता है इनका। और इसे अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसके साथ ही डाल लेंगे दो बड़े चम्मच maida, दो बड़े चम्मच besan और दो बड़े चम्मच cornflour. अब इन सबको अच्छी तरह से हमें मिक्स कर लेना है। बहुत ही अच्छा सा एक डो बनाकर रेडी कर लेना है। ये लीजिए, ये डो बनकर रेडी हो गया है। हल्का सा हाथ आप तेल का कर लें और इसको fish जैसा शेप दे दें। देखिए जैसे मैं दे रही हूँ वीडियो में, थोड़ा सा इसे फ्लैट करें, अंडाकार शेप दें और बीच में होल कर दें। ये देखिए, ये लग रही है ना fish. बस इसी तरह से हमें सारे बनाकर रेडी कर लेने हैं। आप इन्हें एक तरह से कोफ्ते भी कह सकते हैं। और फिर इसे हल्का सा मैं cornflour से कोट कर दूंगी। इसी तरह से मैं ये सारे कोफ्ते बनाकर रेडी कर लूँगी। आपको recipe पसंद आ रही है या नहीं, ये कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आप इसमें अपनी तरह से इसमें वेरिएशन भी कर सकते हैं। अब मैं ले लूँगी इस एक पैन में दो से तीन चम्मच तेल। आप इसे चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं, लेकिन मैं शैलो फ्राई कर रही हूँ। और इन सबको मैं एक एक करके शैलो फ्राई कर लूँगी गोल्डन कलर आने तक।
अच्छी तरह से इन्हें पलट पलट कर हमें गोल्डन कलर आने तक इन्हें शैलो फ्राई कर लेना है। देखिए अब मैं इसे पलट कर दिखाती हूँ, ये कितना अच्छा गोल्डन कलर इसमें आया है। ये देखिए, इसी तरह से चारों तरफ से हमें इसे शैलो फ्राई कर लेना है। ये हमारे फिशेस बनकर रेडी हो गई हैं। ये लीजिए, ये लग रही है ना बढ़िया। ये देखिए फ्राई हो चुकी है। अब हम ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। मैंने कुछ मसाले लिए हैं, हरी मिर्च है, टमाटर है, बेसिक मसाले हैं, काजू है, तिल है और अदरक लहसुन का paste है, jeera, Kali mirch और tejpatta. अब पहले हम इन सब का paste बना लेंगे, tamatar, kaju, तिल और हरी मिर्च का। पहले डालेंगे खड़े मसाले, उसके बाद इसमें डाल दूँगी मैं अदरक लहसुन का paste. जब जैसे ये तड़क जाएगा इसमें डालेंगे हम बेसिक मसाले। हल्का सा चाहे तो आप नमक डाल सकते हैं, अभी मैं अवॉइड करूँगी नमक डालना। और फिर जो मैं हमने paste बनाया था काजू वगैरह का, उसे मैं इसमें डाल दूँगी। देखिए अब आया है ना बढ़िया सा कलर। और थोड़ा सा मिक्सर जार में पानी डालकर भी इसे पका लूँगी। ये लीजिए, ग्रेवी इसकी बनने के लिए रेडी हो गई है। धीमी आंच पर हम इसे अच्छी तरह से पका लेंगे जब तक तेल ऊपर ना आ जाए। ये थोड़ा सा अब मैंने नमक डाला है, जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप नमक डाल सकते हैं। ये देखिए, ये तेल पूरा ऊपर आ गया है, मतलब अच्छी तरह से ये मसाला पक चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा जायफल। जायफल का पाउडर मैंने ये थोड़ा सा डाला हुआ है अच्छे टेस्ट के लिए। और अब जितनी भी ग्रेवी आपको चाहिए उतना गर्म पानी इसमें हम डाल देंगे। और जैसे ही इसमें थोड़ा एक बॉईल आ जाएगा तो जो हमने fish फ्राई करके रखी है, मतलब vegetarian fish जो हमने फ्राई करके रखी हैं, उन्हें इसमें डाल देंगे और ढककर थोड़ी देर पका लेंगे। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए उतना तक इसे सुखा लें और एंजॉय करें। ये देखिए, थोड़ी देर ढक्कन लगाकर पका देती हूँ। ये लीजिए, दो से तीन मिनट हो गए हैं। अब देख लेते हैं, ये बढ़िया से हमारी fish पक कर रेडी हो गई है। अब हम इसे सर्विंग डिश में निकाल लेंगे और सर्व करेंगे इसे गरम-गरम रोटियों के साथ। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। ये vegetarian fish है, आप इसे कोफ्ते भी कह सकते हैं, kacche kele के कोफ्ते। ये रेसिपी आपको कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Bye bye, take care.